अल्ट्रा लक्षरी स्पेस में मर्सेडीज बेंज ने लॉंच कर दी है मर्सेडीज माइबाग जी एले सिक्स हंड़िड पॉर मैटिक जो कि मर्सेडीज माइबाग रेंज की पहली एस्यूवी है वैसे तो माइबाग रेंज जानी चाहती है अपनी सुपर लक्षरी सेडान के लिए लेकिन अब इस स्पेस में भी SUV का चलन बढ़ रहा है तो मर्सेडीज भी इस ट्रेंड को फॉलो करते वे लेकर आ गई है माइबाग GLS 600 यू समझ जीजे कि ये SUV वही माइबाग S-Class Sedan वाला अल्ट्रा कम्फुटबल एक्स्पिरेंस देगी बथ SUV की प्राक्टिकालिडी के साथ आये जान टेहिंस की खूबिया और खासियत वेलकम तो वाटकार इंडिया योटकार इंडिया यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल आइकॉन दबाना मत भूलिएगा जिससे हमारे सारे वीडियो अप्लोड्स आप तक तुरंट पहुँच सके Mercedes My Back Car जानी जाती है अपने Grand Yard के लिए और GLS 600 में भी ये जह लगता है ये गाड़ी 5.2 मीटर से जादा लंबी है, 2 मीटर से जादा चौड़ी और इसकी हाइट करीब 1.8 मीटर है इसका वील बेस ही 3.15 मीटर से जादा है गाड़ी बड़ी तो है ही इसका स्टाइल ट्रीक्मेंट इसको रॉयल रोड प्रेजन्स देता है सामने 28 स्लाट पिन स्ट्राइप क्रोम ग्रिल है और बोनट पर Mercedes का अपराइट 3.8 स्टार कमपनी का कहना है कि माइभाक्ट रियले 600 पहली SUV है जिसमें Mercedes टार अप्राइट पोजेशन में दिया गया है हेंड लाइट्स मल्टी बीम LED हैं नीचे एर डैंप्स और बंपर एरिया में भी क्रोम दिखेगा सामने से ये गाड़ी मस्कुलर और बोल्ड दिखती है साइट प्रोफाइल में विंडोस के आसपास क्रोम है दोर हैंडल स्क्रोम में दिये गए हैं और नीचे भी क्रोम की स्ट्रिप दिखाई देगी यहाँ पर खास है इसमें दिया गया रिट्राक्टिबल रणिंग बोर्ड डीप अलर पर माइबाग का बैच इसकी आइडेंटिटी इस्टाबलिश करता है यह 23 इंच के सेरमेक अलोईज ऑप्शनल है और एस स्टांडर्ड मिलेंगे ब्लाक ग्लॉस फिनिश के साथ 22 इंच के मल्ती स्पोक अलोईज माइबाग जीले 600 मेक्स अस्टायल स्टेटमेंट लाइक नो आदर मर्सेडीज की कार्स अपने प्रीमियम इंटीर्स के लिए जाने जाती है और फिर ये तो माइबाग है तो जीले 600 के इंटीर्स में एक्स्विसिट क्वालिटी है और कमफर्ट और लक्षरी फीचर्स धेरूँ कैबिन में सीट्स, हेड्लाइनर और इवन दोर पैट्स पर नापा लेदर का जेनरेस यूज हुज हुआ है डाशबोर्ट के लिए मल्टिपल बुटन ट्रिम ओप्शिन भी अवेलिबल है और इसके स्टेरिंग वील में भी वाइट नापा लेदर ही यूज किया गया है और इसके इंट्रियर्स का महौल और भी आलिशान बना देते हैं गाड़ी में एंबिन नॉइस कंट्रोल करने के लिए अकूस्टिक ग्लास दिया गया है और साउंट टूपिंग का भी खासा इस्तमाल हुआ है इस गाड़ी में सिर्फ दो रोज है तो गाड़ी के अंदर जगह तो बहतरीन मिलती है इसमें आपको 7 इंच का रिमूबल MBUX टाबलेट मिलता है आपके गैजट्स को चार्ज करने के लिए वाइलेस चार्जिंग भी दी गई है अगर आपको और लक्षुरी चाहिए तो Mercedes आपको कस्टमाइज करने के options भी दे रही है आप 11.3 इंच रियर स्क्रीन, 26 स्पीकर सिस्टम, foldable table trays, refrigerator और champagne glass holder जैसी से विधाएं आड़ कर सकते हैं तो GLA 600 में समय बिताना किसी celebration से कम नहीं लगीगा इस गाली में आपकी safety का भी बखुबी ध्यान रखा गया है इसमें 8 airbags, tire pressure monitoring system, 360 degree camera, electronic traction control, attention assist जैसे features तो हैं ही साथ में धेरो active safety features भी मिलते हैं Mercedes MyBag GLS 600 को power करता है 4 liter V8 petrol engine जो की 557 HP की power और 730 Nm का torque बनाता है इसमें 48 volt का electric system भी है जो starter alternator का काम तो करता ही है 22 HP की power और 250 Nm का torque भी बनाता है Power deliver करने के लिए 9 speed gearbox दिया गया है इन बड़े आंकडों का असर यह है कि इतनी बड़ी गाड़ी को 0 to 100 kph जाने में मात्र 4.9 seconds का वक्त लगता है इसके SUV credentials और comfort को बढ़ाता है इसमें दिया गया 4Matic system जिसे इसे go anywhere capabilities मिल जाती है Mercedes Myback GLS 600 CBU है यानि पूरी तरह से import होगी और इसलिए company इसमें customization के options भी दे रही है इसकी कीमत शुरू होती है 2.43.000.000 रुपे से लेकिन यहां यह भी बता दूँ कि GLS 600 के चाहने वाले पर्स खोले पहले ही तयार बैठे थे और भारत के लिए इस साल के लिए allotted लगभग 50 से भी जादा units already big चुकी है तो साफ है कि इंडिया के सुपर रिच को यह ultra luxury SUV का concept पसंद आया है अधने लगड़ धप वे बफूर इस लाँच